Hey guys, a very good वाला गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? मैं riya rathore एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ SSC Wallah YouTube channel पर और यूपी एग्जाम्स वाला यूट्यूब चैनल पर। मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आप लोग की स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। सुबह के सात बज रहे हैं, सात बजते ही हमारा current affair का एक बहुत प्यारा सा सेशन होता है। तो जितने लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं भाई सभी का स्वागत है। एक बार हम लोग देख लेते हैं कौन कौन है जो आ चुके हैं। जैसे मैं देखना चाहूँ, खदीजा है, अंजलि है, विवेक है, अजीत है, अमित है, सोनम है, हेमंत है, अंशिका है। भाई जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी का स्वागत है। ठीक है, शुरू किया जाए, शुरू किया जाए, शुरू किया जाए आज का सेशन, क्योंकि आप सभी को पता है कि पढ़ना और सीखना में बहुत कुछ होता है और समय इस वाले सेशन में हमारे पास बहुत कम होता है। आपके लिए बूस्टर डोज बिल्कुल डेली की तरह अवेलेबल है, लेकिन आज जो सेशन हम लोग करेंगे वो रिवीजन वाला करेंगे। यानी मैंने फर्स्ट ऑफ September से लेकर फिफ्टींथ ऑफ September तक के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो वाले मैंने उठा लिए। तो रिवीजन वाले पोर्शन के नोट्स आपको नहीं बनाने हैं, ठीक है। जो आपका बूस्टर डोज है सिर्फ उसके नोट्स आप लोगों को क्या करने हैं, प्रिपेयर करने हैं। तो स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं, है ना, क्योंकि समय हो चुका है सात बजकर के तीन मिनट, इस वजह से। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं है, क्वेश्चन को देख करके पढ़ना सीखो, उसके बाद आंसर तो ऑटोमेटिक निकल आएगा। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो कि असत्य है। असत्य का मतलब होता है कि एक ऐसा स्टेटमेंट है जो कि आपका गलत है। सबसे पहले हम बात करते हैं बाईस जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया। हमारे पास जो नेशनल फ्लैग है उसको हमने अडॉप्ट किया है बाईस जुलाई 1947 को। उनतीस अगस्त 1947 को प्रारूप समिति का गठन किया गया था। आपको पता है ड्राफ्टिंग कमेटी का फॉर्मेशन उनतीस अगस्त 1947। छब्बीस जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान को अपनाया गया था। यानी हमने जो अपना नेशनल जो सॉन्ग है उसको कब अडॉप्ट किया है, उसको अडॉप्ट किया है छब्बीस जनवरी 1950 को। बैंक ऑफ बंगाल, बॉम्बे तथा मद्रास को मिलाकर के 1921 में इंपीरियल बैंक की स्थापना करी गई। ये जो इंपीरियल बैंक है यही एक जुलाई 1955 को आपका एसबीआई का रूप ले लेता है, यानी कि एक जुलाई 1955 को एसबीआई कहलाता है। तो कौन सा स्टेटमेंट है जो कि आपका गलत हो जाएगा? हाँ जी बेटा, राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत 24 जनवरी 1950, राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत है ना, आपका राष्ट्रगान हो चाहे राष्ट्रगीत हो, आपको पता है ना, चाहे आपका राष्ट्रगान हो या आपका राष्ट्रगीत हो, राष्ट्रगीत हो, हमने कब अपनाया है? 24 जनवरी 1950, ठीक है। इसका मतलब आप अब चीजों को क्या करने लगे, आप अब चीजों को पकड़ना सीख गए हो, ठीक है, क्योंकि ये वाला मैंने कल वाले सेशन में भी कराया था 1950। बाकी सब ठीक है। 22 जुलाई 1947 नेशनल फ्लैग है, 29 अगस्त 1947 ड्राफ्टिंग कमेटी है, बैंक ऑफ बंगाल बॉम्बे तथा मद्रास को मिलाकर के 1921 में इंपीरियल बैंक बना। फिर फर्स्ट ऑफ जुलाई 1955 को, फर्स्ट ऑफ जुलाई 1955 को इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया, एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किया गया, है ना, एसबीआई या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किया गया, ठीक है। चलो 13 दिसंबर 1946 को हमारा जो प्रारूप, प्रारूप क्या कह रही हूँ मैं आप सब लोगों से, अरे जो प्रस्तावना प्रियम्बल है ना, उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया गया था, है ना। 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रिंटिंग प्रेस नहीं है, मतलब जहां पर नोटों की छपाई नहीं होती, वो कौन सी प्लेस है इसमें से? भारत में चार जगह ऐसी है जहां नोट की छपाई होती है। भारत में, भारत में चार जगह ऐसी है जहां पर हम बोल सकते हैं कि नोट छपते हैं या नोटों की छपाई होती है। अब वो चार स्थान कौन-कौन से होंगे बेटा? सबसे पहले तो अगर मैं बात करूं नासिक कहाँ पर है आपका? महाराष्ट्र, नासिक महाराष्ट्र। सालबोनी की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका वेस्ट बंगाल में होगा, सालबोनी वेस्ट बंगाल। अगर हम मैसूर की बात करते हैं तो कर्नाटक होगा, मैसूर कर्नाटक। एक हो जाएगा आपका देवास जो कि है एमपी में, देवास एमपी में, ठीक है। तो कहाँ पर नोटों की छपाई नहीं होती भाई? प्रयागराज में नहीं होती, बिल्कुल एकदम ठीक कहा। बाकी सब जगह होती है, चार जगह होती है भारत में। अगर चारों जगहों का आपको देखोगे तो नासिक है, सालबोनी है, मैसूर है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो एक आपका देवास जो कि आपको देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश में। डन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है, असत्य कथन को बताइए, इसमें से कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो कि गलत है? तो फॉल्स स्टेटमेंट को आपको पहचानना है। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा। श्री गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये आपको अमृतसर में देखने को मिलेगा। Doctor Baba doctor Baba Saheb Ambedkar international airport ये आपको राजस्थान में देखने को मिलेगा, या तिरुवनंतपुरम अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट ये आपको केरला में देखने को मिलेगा। चलो कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो कि क्या होगा, जो कि गलत है, बताओ फटाफट से सारे के सारे। हाँ जी, इंदिरा गांधी कोई शक वाली बात ही नहीं है कि मैम ये दिल्ली में है। तिरुवनंतपुरम की बात मैं करूं तो मैं एक परसेंट भी तुम्हें गुंजाइश नहीं होनी चाहिए कि ये केरला में लोकेटेड है। गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करेंगे बेटा, अमृतसर पंजाब डेफिनेटली आपका 110% ठीक आंसर है। लेकिन अगर मैं तुमसे कहूं कि डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बच्चा ये राजस्थान में ना होकर के कहाँ पर होगा, ये होगा महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। तो कौन सा स्टेटमेंट गलत हो गया? ऑप्शन सी हमारा गलत हो गया। अच्छा, भवई किस भारतीय राज्य की पारंपरिक नाट्य शैली है? अगर हम भवई की बात करेंगे तो भवई जो है ये एक ट्रेडिशनल है ना, ट्रेडिशनल एक नाटक शैली है या फिर थिएटर स्टाइल है। भवई की बात करोगे तो गुज गुज गुजरात ऑलरेडी आपको पढ़ाया हुआ है, गुजरात। तंजौर बाला सरस्वती किस शास्त्रीय नृत्य के लिए जानी जाती है? जब मैंने लास्ट टाइम संडे को क्लास ली थी उस समय मैंने आपको बताया था तंजौर बाला सरस्वती। तो तंजौर बाला सरस्वती किस शास्त्रीय नृत्य के लिए जानी जाती थी? बेटा 1957 पद्म भूषण, 1957 में इनको पद्म भूषण मिल चुका है, पद्म भूषण। और 1957 के 20 साल बाद यानी कि 1977 में इनको पद्म विभूषण मिल चुका है, पद्म विभूषण विभूषण। देखो इनके नाम से भी तुम्हें चीजें पता चल जाएंगी, जैसे तंजौर बाला सरस्वती तमिलनाडु, ठीक है, तंजौर आपको कहाँ पर मिलेगा? तमिलनाडु। तमिलनाडु का जो क्लासिकल डांस है वो कौन सा होगा? तो बेटा भरतनाट्यम, भरतनाट्यम। थोड़ा सा सोच करके भी आप आंसर दे सकते थे क्वेश्चन का। नोंगक्रेम नृत्य उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? अगर हम नोंगक्रेम की बात करते हैं, देखो एक तो बेहंदी खलम है, बांग्ला या वंगाला, ठीक है, बेहंदी खलम, बांग्ला या वंगाला, शाद सुख मिनसिम, शाद सुख मिनसिम, शाद सुख मिनसिम, ठीक है, बेहंदी खलम, बेहंदी खलम। एक कौन सा होगा? वांगला या जिसको हम कहते हैं वंगाला, वांगला या बंगाला। तो आंसर आपका क्या बनेगा? बिल्कुल मेघालय 110% करेक्ट आंसर बनेगा आपका, मेघालय, मेघालय। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। महिला शतरंज विश्व रैपिड चैंपियन बनने वाली पहली भारतीय चेस प्लेयर कौन बनी है? तो महिला शतरंज विश्व रैपिड चैंपियन बनने वाली पहली भारतीय ग्रैंड मास्टर कोनेरू हम्पी का नाम याद रखिएगा, कोनेरू हम्पी, कोनेरू हम्पी। वहीं अगर क्वेश्चन आपसे बदल दे, कि पहले चेस ग्रैंड मास्टर कौन बनी है, तो वो सुब्बारमन विजय लक्ष्मी। जैसे हम कहते हैं ना पहले पुरुष chess grand master Viswanathan Anand, ठीक उसी तरीके से इंडिया के first female chess grand master Subbaraman Vijay Lakshmi. लेकिन क्वेश्चन में बोला गया है कि शतरंज विश्व रैपिड चैंपियन बनने वाली पहली भारतीय महिला, नाम हो जाएगा इनका कोनेरू हम्पी। उसके बाद है कला मंडलम कल्याणी कुट्टी अम्मा, ये किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? बेटा देखो अगर हम इनकी बात करते हैं कला मंडलम कल्याणी कुट्टी अम्मा, इनका जो संबंध है वो किस शास्त्रीय नृत्य से होगा? इन्हीं की बेटी श्रीदेवी राजन है, उनका संबंध भी किससे होगा? देखो अम्मा आपको याद है कि यार गौरी अम्मा अवार्ड मिला था, कुछ याद आया, जो कि केरला का था। अब केरल के दो क्लासिकल डांस है, एक तो कथकली है, एक मोहिनीअट्टम है। तो इनका नाम इतना बड़ा है, देखो कला मंडलम कल्याण कुट्टी अम्मा, ठीक है, अम्मा बोलेंगे तो केरला अपन पहुंचेंगे। बेटा भरतनाट्यम केरला का नहीं है, किसने कहा कि केरला का है? केरला के दो हैं, है ना, एक तो कथकली, एक मोहिनीअट्टम। कथकली छोटा है, इनके नाम से, नाम के अकॉर्डिंग फिट भी नहीं हो रहा है, तो आंसर हमारा क्या बनेगा? मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम, ठीक है, मोहिनी अट्टम। आगे चले, आगे चले, आगे चले। बेटा संध्या राजन और स्मिता राजन इन्हीं की पोतियां थी, है ना। संध्या राजन और स्मृति राजन, नाम याद रखिएगा, संध्या राजन और स्मिता राजन, संध्या राजन और स्मिता राजन, स्मिता राजन, ठीक है। इनका संबंध भी किससे होगा? मोहिनीअट्टम से। पन्ना नेशनल पार्क आपको जो देखने को मिलता है ये कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो पन्ना हमें मिलेगा एमपी में। डन। चलो इतना आपको यहाँ से क्या रखना है, इतना आपको यहाँ से इस वाले सेशन से ध्यान रखना है। आप सर चेंजर है क्या? आप लोगों की जो दिलचस्पी है वो अब बूस्टर डोज में भी दिन ब दिन एकदम टोटल खत्म ही हो गई है। सर वो चेंजर, हाँ अगर ऐसा कुछ है तो चीज़ों को रोक देते हैं। दिन है शनिवार, चलते हैं अपने रिवीजन वाले पार्ट की तरफ। अब इसमें फर्स्ट ऑफ September से लेकर के फिफ्टींथ ऑफ September तक का डाटा मैंने रखा हुआ है, मतलब हर क्लास से दो दो क्वेश्चन या तीन तीन क्वेश्चंस मैंने जो है वो मेंशन करे हैं। तो शुरुआत करें, शुरुआत करें, शुरुआत करें, शुरुआत करें। इतना ध्यान रखना, आप जिस एग्जामिने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, यानी कि आप तैयारी कर रहे हैं एसएससी के लिए, है ना। एसएससी के अलावा कुछ लोग स्टेट एग्जाम्स वाले हैं जिनको स्टेट एग्जाम्स देने हैं। बेटा पेपर इजी नहीं आता, ये चीज़ आपको जितनी जल्दी समझ आए उतना अच्छा है। अगर आपको लगेगा कि नहीं चीज़ें आसान हैं या आसान चीज़ों को कर करके हमारी चीज़ें हो जाएंगी, बेटा नहीं, तुम्हें रोज़ मेहनत करनी पड़ेगी, तुम्हें रोज़ नया सीखना पड़ेगा। चलो शुरुआत करते हैं और आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। भारतीय वायुसेना ने किस देश में आयोजित अभ्यास ब्राइट स्टार तेईस में भाग लेने के लिए अपनी एक टुकड़ी भेजी है? तो मैंने आपको एक एक्सरसाइज बताया है जिस एक्सरसाइज का नाम है ब्राइट स्टार। अब इसमें भारत के साथ साथ और भी बहुत सारे देश हैं जो कि पार्टिसिपेट कर रहे हैं। आपको केवल वेन्यू बताना है कि इसको जो होस्ट किया गया है वो किसके द्वारा होस्ट किया गया है। ब्राइट स्टार 2023, अगर हम ब्राइट स्टार की बात करेंगे बेटा तो आंसर हमारा क्या बनेगा? इजिप्ट। एक बच्चा मेरे से पूछ रहा था कि मैम कि विश्व की जो सबसे लंबी नदी है या विश्व की जो सबसे बड़ी नदी है वो कौन सी है? बेटा नाइल नदी तो है जो कि इजिप्ट में आपको देखने को मिलेगी। जो यांगटीसी रिवर मैंने बताया था वो एशिया की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है, तो कंफ्यूज ना होइएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले बने पहले भारतीय नीरज चोपड़ा, है ना। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय नीरज चोपड़ा बने हैं। इसका जो आयोजन किया गया था वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप का, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? नीरज चोपड़ा भाई सात अगस्त को ये गोल्ड लेकर के आए थे, सात अगस्त 2021 को। इसीलिए सात अगस्त को भारत में क्या मनाएगा, मनाया जाएगा? जैवलिन थ्रो डे, या हम ये भी कह सकते हैं भाला फेंक दिवस, ठीक। हाँ जी, तो ध्यान से देखिएगा, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय नीरज चोपड़ा बने हैं। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप का जो आयोजन किया गया है ये कहाँ पर किया गया है? अमेरिका, हंगरी, जापान या ऑस्ट्रेलिया? तो एग्जैक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा? हंगरी। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल ठीक है, हंगरी। Nine four ninety four percent के साथ, अरे वाह, यादव गर्ल, सिब्बू, चौहान, विजय, हेमंत जो है वो फोर्थ पोजीशन पर बना हुआ है। चले अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। देखो 2022 वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप ये यूजीन ओरेगन यूनाइटेड स्टेट में हुई थी, एटीन्थ वाली। नाइनटीन्थ वाली जो हुई है 2023 world athletic championship Budapest Hungary. इसके बाद 25 में कहाँ पर होगी? तो 25 में होगी टोक्यो जापान। एडिशन कौन सा होगा? तो 20वां एडिशन होगा। होजई, विश्वनाथ, तामुलपुर और बजाली के बनने के बाद असम में कुल जिलों की संख्या कितनी हो जाएगी? असम के जो सीएम है आप इनको देख पा रहे होंगे, हेमंत बिस्वा शर्मा, इन्होंने असम में चार नए जिले बनाने की घोषणा करी थी अभी सितंबर में। इनका कहना है कि अब ये जब चार जिले बन जाएंगे तो हमारे असम में जिलों की संख्या कितनी हो जाएगी? तैंतीस है, चौंतीस है, पैंतीस है, या फिर अगर मैं बात करूं छत्तीस। हाँ जी, हमारे असम में जिलों की जो संख्या हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी? तो मैम वो हो जाएगी थ्री फाइव थर्टी फाइव, यानी ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। याद रखना होजई, विश्वनाथ, तामुलपुर और Bajali. Nine five ninety five percent के साथ प्रीति पहले पर है, विवेक सेकंड पर है, अनिशा थर्ड पर है, दीक्षा अपनी जो है वो फोर्थ पोजीशन पर है। यानी बालक बालिकाएं परफॉर्म तो कर रहे हैं, नाइन्टी परसेंट से ऊपर आना भी अपने आप में काबिलियत तारीफ है। भारतीय महिला हॉकी टीम ने थाईलैंड को सात दो से हरा करके पहले महिला hockey five S Asia cup को जीता है। इसका जो आयोजन किया गया है ये कहाँ पर किया गया है बताओ जरा। भारतीय महिला हॉकी टीम ने थाईलैंड को सात दो से हरा करके पहले महिला hockey five S Asia cup जीता है। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? ओमान में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, सिंगापुर में। तुम्हें यही पता होना चाहिए कि भारतीय महिला हॉकी टीम इसमें विनर बनी है, हमारे लिए वैसे ही प्राउड की बात है। हराया किसको है हमने? तो बेटा थाईलैंड को हमने हराया है सेवन टू से, और इसका जो आयोजन किया गया था वो किया गया था ओमान। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सेवन सेवन सेवेंटी सेवन परसेंट के साथ दीक्षा पहले पर है, पीयूष सेकंड पर है, प्रिंस थर्ड पर है, मासूम बालक जो है ये फोर्थ पर है। मेरे को देखना है ये मासूम बालक जो है वो कितना मासूम है, है ना। हाँ जी, अगला क्वेश्चन है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से किस भारतीय को सम्मानित किया गया है? आपको मुझे एडिशन भी बताना है कि ये जो रेमन मैग्सेसे अवार्ड है इस बार इसका कौन सा एडिशन। 1958 विनोबा भावे, पहली बार उनको दिया गया था, लास्ट टाइम 2019 में मिला था, है ना, आपको बताइए। उसके बाद अब किसी भारतीय को ये मिला है, यानी रवीश कुमार के बाद, तो किसको मिला है? कौरवी रक्षंद है, यूजेनियो लैमोस है, मरियम कोरोनेल फेरर है, ये डॉक्टर रवि कन्नन आर। तो क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? Doctor Ravi Kannan R, option D बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर है। एट सेवन एटी सेवन परसेंट के साथ। बाकी दीक्षा पहले पर है, निधि सेकंड पर है और अनीशा कुमारी जो है वो अपनी थर्ड पोजीशन पर बनी हुई है। ठीक है, तो क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बन गया? Doctor Ravi Kannan R. Next question आपकी स्क्रीन पर, किस राज्य की मुख्य इनोवेशन ऑफिसर शांता थोटेम को मॉस्को में आयोजित पहले ब्रिक्स इनोवेशन फोरम में वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड मिला है? अरे वाह, पहला वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड है और ये भी अपने ही किसी के नाम पर है, यानी कि अपना ही तो है ये, है ना। कौन? तो शांता थेट्टम।
तो किस राज्य के मुख्य police innovation officer Shanta Thoutam को मॉस्को में आयोजित पहले ब्रिक्स इनोवेशन फोरम में वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड मिला है या वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया है? तेलंगाना की है, तमिलनाडु की है, महाराष्ट्र की है, या फिर मैं बात करूं एच फोर हरियाणा? पक्का? भाई साहब कुछ का आंसर कुछ आ रहा है, कुछ का आंसर कुछ आ रहा है, ऑलमोस्ट हर किसी का आंसर मेरे को ठीक ठीक सा ही लग रहा है। तुम तो अच्छा परफॉर्म कर गए भाई। चलो तो आंसर हमारा क्या बन गया? तेलंगाना, ऑप्शन है बिल्कुल। ये तो कमाल हो गया, तमिलनाडु से है ये। भ्राताश्री ये क्या किया आपने? ऑप्शन के अकॉर्डिंग ए है, बाकी सबका। अरे भाई साहब रुक जाओ जरा तुम लोग, अपनी कसम ये तो तुम हमको आश्चर्यचकित कर दिए हो भाई। अरे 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 ऐसा कैसे हो सकता है? अरे तेलंगाना एकदम ठीक है, है ना? वही मैं तो डर गई यार, मैं हार्ट अटैक्स बच गया मैं। सिर्फ ग्यारह परसेंट बालक बालिका है जिसका आंसर है। वही मैं कहूँ, रात में तो मैंने तेलंगाना पढ़ा था, सुबह तमिलनाडु आंसर कहाँ से हो गया? देखो कौन कौन है इसमें, बिल्कुल आ, दुर्योधन है, जूही है, दीक्षा है, पीयूष है, जतिन है, प्रीति है, शिखा है, अभय है, अंकित है, मोटिवेशन है और राहुल है, बस केवल और केवल। चलो आगे चले। हाँ वही मैंने कहा यार, मैंने इनको क्लास में तेलंगाना कराया था, इन्होंने तो चीज़ों को पलट ही दिया पूरी तरीके से। आंसर आपका क्या बनेगा? तेलंगाना, बिल्कुल एकदम 110% करेक्ट आंसर बनेगा, ऑप्शन आपका ए, यानी कि तेलंगाना। सबके सबका आंसर गलत था जितने लोग थे। किस मंत्रालय द्वारा प्रारंभ की गई स्वामित्व, अच्छा इसको ई गवर्नेंस अवार्ड मिला है। आपको ये बताना है कि ये जो स्वामित्व योजना है ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा शुरू करी गई थी? स्वामित्व योजना किस मंत्रालय द्वारा प्रारंभ की गई? स्वामित्व योजना को 2023 में प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो स्वामित्व जो योजना है ये मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस की है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की है या मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की है? हाँ जी, स्वामित्व योजना जो है वो किसकी थी? Ministry of Panchayati Raj, ministry of Panchayati Raj, यानी ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। मिनिस्ट्री ऑफ भैया तुम लोग कर क्या रहे हो मुझे ये बताओ सबसे पहले तो। मैं कसम से लिटरली ये तो बहुत ही गलत बात है, तुम्हारा रेशो देख रहे हो 21.52%, जबकि स्वामित्व योजना तुम्हें 36 बार बताई है, ministry of Panchayati Raj, ministry of Panchayati Raj. बेटा ऐसे काम नहीं चलेगा जैसे आप परफॉर्म कर रहे हो, है ना। प्रिंस है, प्रीति है, खदीजा है, साहिल है, गौरव है, प्रियांशी है, ठीक है, प्रद्युम्ना कुमार है, उसके अलावा इनकम टैक्स इंस्पेक्टर भी है। बेटा ये तो गलत बात है, बिल्कुल गवारा नहीं है ये चीज़, है ना, ये तो बहुत ही गलत बात है यार, ऐसे थोड़ी चलेगा। स्वामित्व योजना किसकी थी? तो मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज एकदम करेक्ट आंसर होगा आपका, पंचायती राज मंत्रालय की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 1.4 बिलियन डॉलर के वैल्यूएशन के साथ कौन से स्टार्टअप इस साल देश का पहला यूनिकॉर्न बना है? तो जेप्टो। अगर हम बात करेंगे तो जेप्टो जो 10 मिनट के अंदर अंदर डिलीवरी करता है, 7 मिनट्स के अंदर अंदर, तो 1.4 बिलियन डॉलर के वैल्यूएशन के साथ कौन सा स्टार्टअप इस साल देश का पहला यूनिकॉर्न बन गया है? तो आंसर हमारा क्या बनेगा इसका? जेप्टो, बिल्कुल एकदम 110% आपका करेक्ट आंसर है जेप्टो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शहरी मलिन बस्तियों में रहने वाले गरीब परिवारों को भूमि अधिकार प्रदान करने के लिए किस राज्य ने 2018 में जग्गा मिशन कार्यक्रम को लॉन्च किया है? इसका आंसर आप कर सकते हैं। कहाँ चला गया ये भी अलग ही लेवल पर नाच रहा है मेरे साथ साथ, है ना भाई। चलो आप तो ये जानते हैं कि इस आ, राज्य का जो टारगेट है वो है कि 2023 के लास्ट तक हमें खुद को स्लम फ्री बनाना है। स्लम फ्री का मतलब होता है कि हम झुग्गी झोपड़ियों से मुक्त हो जाएंगे, हम झुग्गी झोपड़ियों से फ्री हो जाएंगे। जो जग्गा मिशन है ये कौन से स्टेट का होगा? केरला है, गुजरात है, त्रिपुरा या, अरे अच्छा फोटो दिख रही है क्या तुम लोग को? भाई ये तो चीटिंग है, मैं नहीं खेल रही, ये चीटिंग है, चीटिंग है, चीटिंग है, चीटिंग है, चीटिंग है, चीटिंग है। शुगर है पोल ही नहीं लगाया इसमें मैंने, कोई बात नहीं, फोटो ऑलरेडी दिख गई थी। आंसर आपका क्या बनेगा? ओडिशा, बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर है ओडिशा, ऑप्शन आपका डी। अगला क्वेश्चन है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के जो नए प्रमुख बने हैं वो कौन बने हैं? इसमें पोल लगाना बनता है। हाँ जी, पीआईबी, जहां से आपके current affair के क्वेश्चन रिलीज होते हैं या जहां से आपके current affair के क्वेश्चन बनते हैं, समझ रहे हो, जहां पर आपको सारी अपडेट मिलती है। पीआईबी प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के जो नए प्रमुख बने हैं वो कौन बने हैं? मनीष देसाई है, रंजना प्रकाश जैसे प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की फर्स्ट फीमेल हेड बनी है। प्रवीण सूद की अगर हम बात करते हैं तो ये इस समय दो साल के लिए सीबीआई के हेड अपॉइंट हुए हैं। प्रवीण कुमार श्रीवास्तव की अगर हम बात करते हैं तो ये सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर हैं, यानी कि सीवीसी है इस समय प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। तो क्वेश्चन का आंसर क्या बन गया? ऑप्शन ए मनीष देसाई, बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर है option A Manish Desai. Six eight sixty eight percent के साथ बच्चों ने परफॉर्म किया। दीक्षा अपनी पहले पर है, हेमंत सेकंड पर है, प्रीति अपना जो है वो थर्ड पोजीशन पर बनी हुई है। और ये जो गलत आंसर दे रहे हैं ना, मैं बख्शना नहीं है इन लोगों को।
ठीक है, यहाँ तो तुम्हें एक परसेंट भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए थी, है ना। एक सीबीआई है और दूसरे की अगर बात करूँ तो मैं सीवीसी है। Ranjana Prakash Desai press council of India के फर्स्ट फीमेल हेड बनी थी। इन्होंने पूछा है पीआईबी के नए हेड कौन बने हैं, तुमने गलत आंसर दिया। मोहन मोहन बागान सुपर जॉइंट ने ईस्ट बंगाल को हरा करके एक सौ बत्तीसवां डूरंड कप दो हज़ार तेईस जीता है। मोहन बागान सुपर जॉइंट की ये कौन सी जीत है, लगाना बनता है ना पोल। आपको पता है कि जब हम डूरंड कप की बात करते हैं तो ये एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है भाई, ठीक है। और इस बार इसको जो जीता है वो किसने जीता है, मोहन बागान सुपर जॉइंट ने। किसको हरा करके, तो ईस्ट बंगाल को हरा करके। आपको ये बताना है कि मोहन बागान की ये कौन सी बार जीत थी या इसको कौन सी बार जीता है मोहन बागान। आंसर क्या बनेगा, बारह, पंद्रह, सोलह या फिर अगर मैं बात करूँ सत्रह। चलिए तो हमारा एग्जैक्ट आंसर जो बनेगा वो बनेगा, ये इनकी सत्रहवीं जीत थी, यानी ऑप्शन आपका डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सत्रहवीं जीत थी वन सेवन सेवनटीन वाली। केवल four to forty two percent बालक बालिकाएं ऐसे हैं जिन्होंने परफॉर्म किया है। मेघा पहले पर है, दीक्षा सेकंड पर है, आकांक्षा थर्ड पर है, यामिनी जो है वो फोर्थ पोजीशन पर बनी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ रुख मोड़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है भारतीय सेना ने पूर्व सैनिकों और शहीदों के परिजनों के कल्याण के लिए एक प्रोजेक्ट को शुरू किया। बेटा बताओ कौन सा प्रोजेक्ट है जिसको शुरू किया है? मतलब पेंशन संबंधित जितनी भी परेशानियां होती हैं उन सबका निपटारा किया जाएगा। कुछ समय पहले मैंने बताया था अपने वेपन्स को, अपनी चीजों को अपडेट करने के लिए इंडियन आर्मी ने ही प्रोजेक्ट संजय को शुरू किया था। तो प्रोजेक्ट संजय इंडियन आर्मी का, और एक और प्रोजेक्ट है जो इंडियन आर्मी ने ही शुरू किया है, प्रोजेक्ट नमन है, प्रोजेक्ट वीर है, प्रोजेक्ट परिजन है, प्रोजेक्ट सद्भावना है। हाँ जी, इंडियन आर्मी के द्वारा ही शुरू किया गया है, जरा बताएं। प्रोजेक्ट नमन, बिल्कुल प्रोजेक्ट संजय भी इंडियन आर्मी का ही है, है ना, ये ध्यान रखिएगा आप सारे के सारे। तो क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन है बिल्कुल एकदम ठीक आंसर है, eight eight eighty eight percent के साथ। और पहले नंबर पर दीक्षा है, सेकंड पर मेघा है, उसके बाद जो है वो है अंकिता, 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 अंकिता। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ रुख मोड़ते हैं। अगला क्वेश्चन है राष्ट्र राष्ट्रपति भवन द्वारा भेजे गए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के भोज निमंत्रण पत्र में पारंपरिक प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बजाय क्या लिखा था, है ना। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की बजाय लिखा हुआ आपको क्या देखने को मिला था, प्रेसिडेंट ऑफ हिंद है, प्रेसिडेंट ऑफ हिंदुस्तान है, प्रेसिडेंट ऑफ भारत है, प्रेसिडेंट ऑफ भारतम है। हाँ जी बताओ फटाफट से। भारत राष्ट्रपति भवन द्वारा भेजे गए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के भोज निमंत्रण पत्र में पारंपरिक प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बजाय क्या लिखा था बेटा, प्रेसिडेंट ऑफ भारत, President of Bharat. Option हमारा क्या बनेगा? सी बिल्कुल ठीक है, president of Bharat. Next question आपकी स्क्रीन पर, भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास विनिर्माण सुविधा कॉर्निंग इंक ये कहाँ पर स्थापित करी जाएगी? मैंने आपको बताया भी था, वो कहता ना तुमसे तुम्हारा मोबाइल शॉप वाला, अगर तुम्हारे पास फोन महंगा था कहता गोरिल्ला ग्लास लगाओ, है ना, फोन टूटेगा नहीं, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, गोरिल्ला ग्लास लगाओ। तो भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास विनिर्माण सुविधा कॉर्निंग इंक ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगी? तो आंसर है हमारा तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका। इसमें जितने लोगों का आंसर ऑप्शन सी आ रहा है ना, हे भगवान बचा लो इनसे, कोई तो इनको रोक लो। एक बच्चे का आंसर लिखकर भेजा है उसने बकायदा कि मैम तेलंगाना, है ना। एक बच्ची है जिसने बकायदा मुझे क्या किया, जिसने मुझे लिखकर भेजा है कि मैम तेलंगाना, ठीक है। अब एक मिनट के लिए रुक जाओ, अपने दिमाग को शांत करो और सोचो करना क्या है, कंटिन्यू करना है सेशन की नहीं करना है। तुम्हारा इतना गंदा परफॉर्मेंस देख के तो मेरा बिल्कुल मन ना कर रहा कंटिन्यू करने का। हाँ एक मिनट शांत हो जाओ, अरे रुक जाओ, अरे रुक जाओ मेरे चीतों, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, कमेंट को एक सेकंड के लिए स्लो कर लो, रुक जाओ थोड़ा सा ना। गुड नाइट का मतलब क्या होता है? करना है तो फिर गलत क्वेश्चन का आंसर नहीं करना है जितने लोग भी हैं। अच्छा वो बच्ची दीक्षा है, अच्छा कुछ दिन पहले से ज्वाइन किया है, चलो कोई बात नहीं, जिन्होंने कुछ दिन पहले से ज्वाइन किया उसकी तो हर खता माफ है, है ना। लेकिन जो पिछले एक डेढ़ महीने से जुड़ा हुआ है बेटा, तुमको नहीं बख्शेंगे हम। चलो, कृषि के फील्ड में योगदान के लिए प्रतिष्ठित आठवां डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार किनको दिया गया? आप जानते हैं एम एस स्वामीनाथन, इनका निधन हो चुका है ना परसों। और भारत में इनको ग्रीन रेवोल्यूशन का फादर कहा जाता है, यानी हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। तो बताओ आठवां एम एस स्वामीनाथन अवार्ड जो है वो किनको दिया गया है? मोक्षा रॉय से हमारा कोई वास्ता नहीं है क्योंकि ये तो छोटी सी बच्ची है, है ना, बहुत ज्यादा छोटी बच्ची है। फू क्यामी ये चाइना की साइंटिस्ट हैं। अरुंधति रॉय ये लेखक हैं, है ना। ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो ना। तो आंसर हमारा क्या बनेगा? पीवी सत्यनारायण, बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर बनेगा, पीवी सत्यनारायण, यानी ऑप्शन आपका डी। भारत के युवाओं को सशक्त बनाने के लिए धर्मेंद्र प्रधान ने किसके साथ शिक्षा से उद्यमिता साझेदारी की शुरुआत करी है? अगर मैं बात करूं एजुकेशन टू एंटरप्रेन्योरशिप, देख रहे हो तुम कितनी लंबी लाइन है, एजुकेशन टू एंटरप्रेन्योरशिप, एजुकेशन टू एंटरप्रेन्योरशिप, इसके लिए हमारे जो जिनके पास मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है धर्मेंद्र प्रधान, उन्होंने पार्टनरशिप करी है। और वो किसके साथ पार्टनरशिप करी है? बिल्कुल मेटा के साथ, यानी कि मेटा का ही पुराना नाम क्या हो जाएगा? फेसबुक। भारत में सबसे पहले क्रेडिट डेबिट कार्ड से भुगतान को सक्षम करने वाला कार्ड साउंड बॉक्स लॉन्च किया गया है और ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? चाहे क्रेडिट कार्ड हो चाहे डेबिट कार्ड हो, इससे भी आप क्या कर सकते हैं, आप भुगतान कर सकते हैं। ये जो साउंड बॉक्स होता है ना, ना पेटीएम पर बीस रुपए प्राप्त हुए, पेटीएम पर पचास रुपए प्राप्त हुए, सुना होगा ना साउंड बॉक्स, तो वहां से भी पेमेंट कर सकते हो। तो आंसर हमारा क्या बनेगा? बिल्कुल, भारत में सबसे पहले क्रेडिट डेबिट कार्ड से भुगतान को सक्षम करने वाला कार्ड साउंड बॉक्स को लॉन्च किया गया और इसको लॉन्च किया गया है पेटीएम करो। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, पेटीएम करो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, एमसीसी मुरुगप्पा गोल्ड कप अखिल भारतीय हॉकी टूर्नामेंट के लिए रेलवे ने कर्नाटक को हराया है। क्वेश्चन को लाने का मतलब सिर्फ इतना था ताकि तुम इस टूर्नामेंट को भूलो ना कि ये हॉकी टूर्नामेंट है। नाम क्या है? तो नाम हो जाएगा बेटा एमसीसी मुरुगप्पा गोल्ड कप, ठीक है। ये एक हॉकी टूर्नामेंट है, रेलवे जीता है कर्नाटक को हरा के। इस बार इसका जो संस्करण था वो कौन सा संस्करण था? खदीजा ने बकायदा लिख के भेजा है मैम, नाइन फोर नाइन्टी फोर्थ वाला संस्करण था। शिखा ने भी लिख करके भेजा है, दीक्षा ने भी लिख करके भेजा है, बाकी सब D D D D D D D D खेल रहे हैं, है ना। नलायक हो, सुधर जाओ थोड़ा सा, इतना छोटा सा था लिख के तो भेजना था। नाइन फोर नाइन्टी फोर आंसर हमारा क्या बनेगा? नाइन फोर नाइन्टी फोर। हाथों को कष्ट नहीं देते ना मैडम हम। हिताची पेमेंट सर्विस कंपनी ने भारत का पहला यूपीआई एटीएम लॉन्च किया है, जरा बताओ। तुम पैसा निकलवा सकते हो अपने यूपीआई से, फोन पे, गूगल पे से, है ना, अगर तुमको निकलवाना है तो। वो अलग बात है, कुछ मेरी तरह कंजूस हो जो खुद से ना निकालते हो तो वो एक अलग मैटर है। लेकिन अगर तुम्हारा बाई चांस मन करे, तुम्हारा भी इच्छा हो कि नहीं अब मेरा खर्च करने का मन कर रहा है, तुम पैसा निकालवा सकते हो, ठीक है। तो हिताची पेमेंट सर्विस कंपनी ने भारत का पहला यूपीआई एटीएम कहाँ पर लॉन्च किया है? आंसर आपका बनेगा दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर या फिर ग्रेटर नोएडा। ओ, मुंबई, आमचे मुंबई, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, है ना। Seven three seventy three percent के साथ अनुष्का पहले पर है, प्रीति सेकंड पर है, प्रिंस अपने भैया जो हैं वो थर्ड पोजीशन पर बने हुए हैं, ठीक है। तो मुंबई आपका क्या होगा? एकदम हंड्रेड एंड टेन परसेंट ठीक आंसर है मुंबई। अगला क्वेश्चन देखिएगा, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम मालवीय मिशन का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है?
आ, आ यूजीसी के द्वारा टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू किया है। टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम को जो लॉन्च किया गया है वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम। अब जो टीचर्स होते हैं ना बेटा, पहले वो खुद ट्रेनिंग लेंगे, उसके बाद वो पढ़ाएंगे, है ना। पहले टीचर्स को क्या दी जाएगी? ट्रेनिंग दी जाएगी। तो ये किसके द्वारा शुरू किया गया? यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा, यानी कि यूजीसी के द्वारा। और इसको जो लॉन्च किया गया है टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम है, नाम याद रखिएगा मालवीय मिशन। और मालवीय मिशन को लॉन्च किया गया धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा, यानी ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, धर्मेंद्र प्रधान। अरे वाह, दिमाग की बत्ती जली, समझ रहे हो? Nine four ninety four percent है जिनका आंसर एकदम ठीक है। भाई बीच बीच में इनको डांटना जरूरी होता है, इनको ना डांटो तो ये सुनते ना है मेरी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़े। अगला क्वेश्चन क्या रहा? वरिष्ठ नागरिकों की सहायता के लिए सवेरा योजना को शुरू किया गया और ये किसके द्वारा? दद्दू आप ठीक हैं? दादी आप ठीक हैं? किसी तरीके की कोई समस्या तो नहीं है आपको अपने घर में, है ना? बेटे या बहू के द्वारा प्रताड़ित तो नहीं किया जा रहा आपको? ठीक। तो वरिष्ठ नागरिकों की सहायता के लिए सवेरा योजना को शुरू किया गया और ये जो सवेरा योजना ये किसके द्वारा शुरू करी गई है बच्चा? मुंबई पुलिस के द्वारा, प्रयागराज पुलिस के द्वारा, जयपुर पुलिस के द्वारा या हैदराबाद पुलिस के द्वारा? आंसर बनेगा प्रयागराज, 110% ठीक आंसर है ऑप्शन आपका बी, प्रयागराज। हाँ जी, nine three ninety three percent के साथ प्रिंस पहले पर है, पीयूष सेकंड पर है, निधि अपनी जो है वो थर्ड पोजीशन पर बनी हुई है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर देखिएगा, किस राज्य की पुलिस ने महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सेफ सिटी योजना को शुरू किया है? सेफ सिटी योजना, अगर हम सेफ सिटी योजना की बात करते हैं तो ये किसके द्वारा शुरू करी गई है बेटा? राजस्थान है, गुजरात है, तमिलनाडु है, या फिर मैं बात करूं एच फोर हरियाणा। हाँ जी, एच फोर हरियाणा। तो ध्यान रखिएगा सेफ सिटी योजना, और ये जो सेफ सिटी योजना है इसको शुरू किया गया है किसके द्वारा? H four Haryana, H four Haryana, Haryana police के द्वारा ना। बिल्कुल भाई एकदम करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? H four Haryana, option D बिल्कुल एकदम ठीक आंसर है। Seven five seventy five percent के साथ पीयूष पहले पर है, बबीता सेकंड पर है, दीक्षा अपनी जो है वो थर्ड पोजीशन पर बनी हुई है। नेक्स्ट की तरफ चले, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। अच्छा, गायिका मालिनी राजुरकर का निधन 6 सितंबर 2023 को हो गया, जिनकी पहचान ख्याल और टप्पा स्टाइल में गाए उनके सॉन्ग्स के लिए होती हैं। आपको ये बताना है कि इनका जो जन्म हुआ है ये कहाँ पर हुआ है। बथेरी बार तुम्हें कराया है, है ना, न जाने कितनी बार तुम्हें ये क्वेश्चन कराया है। गा, गायिका मालिनी राजुरकर, इनका निधन 6 सितंबर 2023 को हो गया है। बताओ जरा इनका जो जन्म हुआ है वो कहाँ हुआ है। निधन इनका तेलंगाना में हुआ है, लेकिन अगर हम इनके जन्म की या हम इनके बर्थ की बात करेंगे तो बर्थ इनका म्हारो राजस्थान, ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र की शुरुआत महासभा अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस द्वारा की गई है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, विश्व की लघु संसद कहते हैं, यानी मिनी पार्लियामेंट कहा जाता है वर्ल्ड की। सेवेंटी सिक्स वाले अब्दुल्ला शाहिद, सेवेंटी सेवन कसाबा कोरोसी, सेवेंटी एट डेनिस फ्रांसिस। आपसे जानना चाहता है कि ये जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? भारत की तरफ से एड्रेस किसने किया है? एस जयशंकर ने, यानी कि भारत की तरफ से संबोधित किया गया है एस जयशंकर के द्वारा। तो आंसर हमारा क्या बनेगा? न्यू यॉर्क, है ना। ये यूनाइटेड नेशन का ही तो ऑर्गन है, United Nation General Assembly. Madhya Pradesh के किस जिले में स्थित सांची भारत का पहला सौर ऊर्जा शहर बन गया है? यानी भारत की पहली सोलर सिटी मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का सांची। अगर पूछा जाए भारत का पहला सौर विलेज तो ये मोढेरा है, जो कि आपको देखने को मिलेगा गुज गुज गुजरात में। और सोलर टेम्पल की अगर हम बात करेंगे तो कोणार्क का सूर्य टेम्पल। चलो, तो ये जो सांची है ये भारत का पहला सोलर सिटी बन गया है। सांची आपको देखने को कहाँ पर मिलेगा? तो मैम ये मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के रायसेन में देखने को मिलेगा। अच्छा ये सब छोड़ो, भारत का चौवनवा टाइगर रिजर्व बना है, फटाफट बताओ नाम क्या है। इंडिया का फिफ्टी फोर्थ वाला टाइगर रिजर्व, इंडियाज फिफ्टी फोर्थ वाला टाइगर रिजर्व, टाइगर रिजर्व ये कौन सा बना है? ये मध्य प्रदेश का सेवेंथ वाला है। हाँ, मध्य प्रदेश का ये सेवेंथ होगा, एमपी का सेवेंथ होगा। इंडिया का कौन सा होगा? इंडिया का फिफ्टी फोर्थ होगा, रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व या वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व कहाँ का होगा? मध्य प्रदेश का। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, भारतीय अमेरिकी सिद्धार्थ मुखर्जी को प्रतिष्ठित बैली गिफोर्ड पुरस्कार के लिए सूचीबद्ध किया गया है, मतलब कि इनको सिलेक्ट किया गया है। अच्छा, ये जो अवार्ड है, यानी कि ये जो बैली गिफोर्ड अवार्ड है, ये किस कैटेगरी में मिलता है या किन्हें मिलता है? इसका आंसर तो करना बनता है तुम लोगों का। शुरू हो जाओ सारे के सारे।
एक बच्चा कह रहा कह रहा मैम तांत्रिक को, बेटा ये तुमने कौन सा तांत्रिक देख लिया है? तांत्रिक तो ऑप्शन में ही नहीं है, सुधर जाओ थोड़ा सा, है ना, हल्का सा सुधर जाओ। चलो, तो भारतीय अमेरिकी सिद्धार्थ मुखर्जी को प्रतिष्ठित बैली गिफोर्ड पुरस्कार दिया गया बेटा, क्योंकि ये ऑथर है, ठीक है, ये क्या होंगे, ये ऑथर होंगे। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, seven three seventy three percent के साथ। हम फोटो भी इनकी दिखा देते हैं। पीयूष पहले पर है, बंगाली तांत्रिक, अरे वाह, तांत्रिक is back, अलग निरंजन, आशीर्वाद बाबा। चलो, दीक्षा है, मेघा है, साहिल है, राहुल है। मेरी जान, पढ़ने में तुम इतने स्मार्ट हो, उसके बाद तुम्हारी हरकतें ऐसी क्यों लुच्चों जैसी हैं। चलो, ऑप्शन आपका क्या बनेगा, बी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, ऑप्शन आपका बी, है ना। चलो, चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने के लिए H I I A rocket से smart lander for investigating moon किसने लॉन्च किया है? शॉर्ट फॉर्म में बोला जाए तो स्लिम, ये भी मून मिशन है। अब ये जो स्लिम है ये किसका मून मिशन है? S L I M, SLIM. जैसे भारत पहुंच ही चुका है चांद पर, तो ये देश भी पांचवा देश बन जाएगा। इसका कहना है कि मैं भी तो जाऊंगा चांद पर, है ना, अमेरिका, रशिया, चाइना, इंडिया के बाद तो ये फिफ्थ देश बनेगा। और ये कौन होगा? जापान, ठीक है, कौन होगा? जापान, जापान एकदम आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के जीवन पर आधारित ग्राफिकल उपन्यास अजय टू योगी आदित्यनाथ को किसके द्वारा लिखा गया है? अजय टू योगी आदित्यनाथ, पोल लगाना तो बनता है। हम्म, हम तो यही सोच रहे हैं कि जब तांत्रिक ही बनना है तो फिर क्लास में काहे बैठे हो तुम, हैं? सबसे पहले काला जादू मेरे पर ही ना करियो तुम, ठीक है। और फिर हमारी क्लास में तो तांत्रिक भी हैं, ये जो 270 चल रहे हैं हम लोग बेटा, ये तो 300 कब के क्रॉस हो चुके होते होते अगर तुमने थोड़ी सी मेहनत दिखाई होती, है ना। ये जो 270 का आंकड़ा हम लोग लिए बैठे ना, ये 300 पार कब का लग गया होता। खैर, अगला क्वेश्चन देखो, अजय टू योगी की अगर हम बात करेंगे, शांतनु गुप्ता, यानी ऑप्शन हमारा ए बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, Shantanu Gupta. Seven three seventy three percent के साथ बबीता पहले पर है, निधि सेकंड पर है, विवेक अपना जो है वो थर्ड पोजीशन पर बना हुआ है। आंसर हमारा क्या बन गया? शांतनु गुप्ता, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर बन, ऑप्शन ए बिल्कुल, ऑप्शन ए है ना, हाँ ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक आंसर है। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के अनुसार 10 लाख से ज्यादा आबादी वाले शहरों में दूसरा स्थान जो है वो किस राज्य के पास है? पोल लगाना तो बनता है।
तुम पहले वाले जोन से क्वेश्चन से बाहर आ जाओ, फिर हम दूसरे क्वेश्चन के लिए पोल लगाएं। आ गए होंगे अब तक तो। अरे उस क्वेश्चन से बाहर आओ, पोल हम लगा देते हैं इस वाले क्वेश्चन पर, ये लो लगा दिया। क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के अनुसार 10 लाख से ज्यादा आबादी वाले शहरों में दूसरा स्थान जो है वो किस राज्य का है? सेकेंड पोजीशन है, किस राज्य की है? चलो इंदौर है, आगरा है, थाने है, या फिर अगर मैं बात करूं अमरावती। हाँ जी, इंदौर है, आगरा है, थाने है या अमरावती है? बिल्कुल एकदम ठीक है। पहला पोजीशन तुमसे पूछता तो आंसर इंदौर बनता, क्वेश्चन ने तुमसे सेकंड पोजीशन पूछी है और सेकंड का आंसर क्या बनेगा? आगरा, यूपी। ठीक है, six eight sixty eight percent, कुछ लोग अट्ठाईस परसेंट वाले दिमाग ज्यादा लगा गए। मैम ने पहला नहीं पूछा था, मैम ने सेकंड पूछा था तुमसे। पहले पर वैदेही है, सेकंड पर मेघा है। इट्स ठाकुर पांडे जी जो है वो फोर्थ पोजीशन पर है ना, सौरभ पांडे जो है वो फोर्थ पोजीशन पर बने हुए हैं। डन है, तो आंसर हमारा क्या बन गया? ऑप्शन बी, यानी आगरा बिल्कुल एकदम आपका करेक्ट आंसर है। अच्छा, इसके अलावा तीन लाख और दस लाख के बीच में अमरावती ने टॉप किया है और तीन लाख की अगर मैं बात करूं तो ये आपका पुरवानो, जो कि आपको कहाँ पर मिलेगा? हिमाचल प्रदेश में। किस देश ने सर, आ, किस देश ने सरकारी स्कूलों में पारंपरिक इस्लामी परिधान अबाया पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया है? अबाया जो मुस्लिम कम्युनिटी में जो गर्ल्स पहनती हैं, मतलब पूरा फेस उनका क्या रहता है, कवर रहता है। तो एक देश है जिसने ये कहा है कि हम अबाया पर क्या लगा रहे हैं, हम प्रतिबंध लगा रहे हैं। बहरीन है, फ्रांस है, पाकिस्तान है, या फिर अगर मैं बात करूँ अफगानिस्तान। हाँ जी, अबाया पर प्रतिबंध लगाया गया है और अबाया पर किसके द्वारा प्रतिबंध लगाया गया है? ऑप्शन आपका बी है। चलो, तो एग्जैक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? ऑप्शन आपका बी बिल्कुल 110% ठीक आंसर, फ्रांस आपका एकदम ठीक आंसर है। किस बैंक ने यूपीआई एटीएम सुविधा सक्षम की है जो देश भर में अपने 6000 से अधिक एटीएम पर क्यूआर आधारित नकद निकासी की अनुमति देगा? यानी कि कुल मिलाकर के अपने जितने भी इनके जो एटीएम कार्ड, मतलब जो एटीएम है वहां पर इन्होंने यूपीआई सर्विस को शुरू कर दिया, यानी आप फ़ोन पे गूगल पे करके कैश पैसा निकलवा सकते हो। ये जो फैसिलिटी है ये किस बैंक के द्वारा शुरू करी गई है? Bank of Baroda, bank of Punjab National Bank है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या Reserve Bank of India RBI. हाँ जी, चलो, क्यूआर आधारित नगद निकासी की अनुमति देगा, यानी कि यूपीआई एटीएम सुविधा सक्षम करिए, 6000 से अधिक एटीएम पर क्यूआर आधारित नगद निकासी की अनुमति देगा।
देवदत्त चंद हेड बनाए गए थे कुछ समय पहले इसके, तो बैंक ऑफ बड़ौदा एकदम आपका 110% ठीक आंसर है। जिनका आंसर आ चुका है बैंक ऑफ बड़ौदा, कहाँ पर है ये? ऑप्शन ए में है bank of Baroda. Seven eight seventy eight percent, इसमें भी बच्चों ने गलती कर दी। चलो पीयूष पहले पर है, देव सेकंड पर है, कमला थर्ड पर है, विवेक फोर्थ पर है, दीक्षा अपनी जो है वो फिफ्थ पोजीशन पर बनी हुई है। बेटा शर्म करो, है ना, हल्की सी। जिनका आंसर गलत आ रहा है उनसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है मेरी। चलो तो आंसर हमारा क्या बनेगा? बैंक ऑफ बड़ौदा, बिल्कुल एकदम ठीक है, ऑप्शन आपका ए हंड्रेड एंड टेन परसेंट ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, भारत की प्रसिद्ध surgical robotic firm S S innovation ने पद्मश्री डॉक्टर माइल स्वामी अन्नादुरई, जिन्हें भारत के मून मैन के नाम से भी जाना जाता है, अपने निदेशक के रूप में अपॉइंट किया है। जरा बताओ एस एस इनोवेशन का जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पर है? क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए बनेगा क्योंकि भारत के मून मैन के नाम से किसको जाना जाता है, है ना। भारत के मून, जैसे मिसाइल मैन की अगर हम बात करूँ तो एपीजे अब्दुल कलाम आप जानते हैं। वुमेन की अगर आप बात करोगे तो टेसी थॉमस का नाम आपके सामने आता है। पर्यावरण में सुंदरलाल बहुगुणा का नाम आपके सामने सबसे पहले आता है, ठीक है। तो ये जो डॉक्टर माइल स्वामी अन्नादुराई है, इनको मून मैन के रूप में भी जाना जाता है। तो ये जो एस एस इनोवेशन है इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो देश की राजधानी दिल्ली, बिल्कुल एकदम आपका करेक्ट आंसर बनेगा Delhi. Marine sandwatch data platform को लॉन्च किया गया है और ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, इस पर हम आपके लिए लगा देते हैं पोल। अब ये जो marine sandwatch data platform है ये है क्या? जब मैंने क्लास कराई थी तब मैंने डिटेल में इसको एक्सप्लेन करा था। तो ये जो marine sand watch data platform है, इतना तो पता है कि इसका संबंध जो है वो समुद्र से है, ठीक है। अब जैसे रेत की तस्करी होती है, ठीक वैसे ही समुद्र में भी जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनको भी चुराने की कोशिश करी जाती है। तो जहाजों पर नजर रखने का काम ये करेगा। तो marine sand watch data platform, United Nation Environment Programme, option C United Nation Environment Programme, option आपका क्या बनेगा? सी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम 34% के साथ। देखो इकलौता क्वेश्चन है जहां चीजें हमारी कितने डिवाइड हुई हैं, जिसका जो मन किया उसने वो आंसर दिया। Twenty percent, six percent, thirty nine percent, thirty four percent. दीक्षा पहले पर है, निधि सेकंड पर है, भटकती आत्मा जो है वो थर्ड पर है और कुणाल जो है वो फोर्थ पोजीशन पर है।
यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, यानी ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। हाँ जी, ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर बनेगा। किस राज्य सरकार ने मैसूर में महिलाओं के लिए एक सामाजिक कल्याण योजना गृह लक्ष्मी योजना को शुरू किया है? तो ये जो गृह लक्ष्मी योजना है ये कर्नाटका की है। जब सिद्धारमैया की सरकार आई थी उस समय इन्होंने इस स्कीम को क्या किया था, शुरू किया था। तो अन्न भाग्य योजना भी कर्नाटका की है और अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये भी कर्नाटका की हो जाएगी, गृह लक्ष्मी योजना कर्नाटक की। कहाँ पर ऊर्जा मंत्री के के जॉर्ज ने देश के पहले भूमिगत ट्रांसफार्मर का उद्घाटन किया? भूमिगत का मतलब होता है अंडरग्राउंड में ट्रांसफर जो है वो लगाया गया, ट्रांसफार्मर लगाया गया है। तो बताएं, बेंगलुरु है, भोपाल है, लखनऊ है, या फिर अगर हम बात करें गांधीनगर, ठीक है, गांधीनगर। तो देश का पहला अंडरग्राउंड ट्रांसफार्मर सेंटर लगाया गया है और ये कहाँ पर लगाया गया है? तो आंसर हमारा क्या बनेगा? बेंगलुरु एकदम करेक्ट आंसर है। ऑप्शन आपका ए हंड्रेड एंड टेन परसेंट ठीक आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने ट्रांसजेंडर लोगों के लिए मुख्यमंत्री राज्य सामाजिक पेंशन योजना को शुरू किया? बेटा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनेगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। डन है? हाँ जी, तो इत्मीनान से देखिएगा, किस राज्य ने ट्रांसफॉर्म ट्रांसजेंडर लोगों के लिए मुख्यमंत्री राज्य सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना को शुरू किया है? मतलब कि एक लाख रुपया, एक हजार रुपया जो है वो पर मंथ मिलेगा, ठीक है, एक हजार रुपये पर मंथ मिलेगा जो ट्रांसजेंडर्स होते हैं उनको। एक बार मैं आप लोगों का जो कमेंट सेशन होता है वो देख लूँ, है ना, जितने लोग जुड़े हुए हैं सबका। बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने क्वेश्चन का आंसर दिया था, कुछ तो अभी आंसर दे रहे हैं फोर्टी नाइन मिनट पहले, है ना, प्रीति सिंह। खैर आंसर हमारा क्या बनेगा? झारखंड ने बोला है ना, एक हजार रुपया देंगे हम, झारखंड। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत और फ्रांस के बीच में वरुण 2023 द्विपक्षीय अभ्यास का आयोजन किया गया। वरुण की अगर हम बात करते हैं तो ये एक्सरसाइज किसकी होगी? वरुण। तो आंसर हमारा क्या बनेगा? वरुण नेवी की एक्सरसाइज है, ठीक है। शक्ति आर्मी की है, ठीक है। गरुड़ की अगर हम बात करते हैं तो वो एयरफोर्स की है। तीनों किसके साथ होती है? तो तीनों होती है फ्रांस के साथ। अगला क्वेश्चन है, एन वलारमथी का कार्डियक अरेस्ट के कारण निधन हो गया है, ये कौन थी? Chandrayaan three ten nine eight seven six five four three two one जो लास्ट वाला साउंड दिया गया था वो इन्हीं के द्वारा दिया गया था चंद्रयान थ्री में। तो एन वलारमथी ये साइंटिस्ट थी, है ना, ये क्या थी? ये साइंटिस्ट थी, यानी ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। सॉरी ऑप्शन बी, साइंटिस्ट थी ना, ऑप्शन बी। सीमा सड़क संगठन ने लद्दाख के न्योमा में दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू एयरफील्ड बनाने की बात कही है। सीमा सड़क संगठन की जो स्थापना होती है वो कब होती है? तो राजीव चौधरी जी इस समय इसके हेड हैं, यानी कि हम बात कर रहे हैं बीआरओ, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। सात मई 1960 को इसका क्या होता है, फॉर्मेशन होता है, सात मई 1960। इसने कहा है कि हम सबसे ऊंचा भाई बैटलफील्ड बनाने जा रहे हैं, युद्ध क्षेत्र, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय तटरक्षक बल ने 5 से 8 सितंबर को इस्तांबुल तुर्की में एशियाई तटरक्षकों के प्रमुख के कौन सी बैठक, जो समुद्री लुटेरे होते हैं ना, उनसे भी हम चीज़ों को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, तो इंडियन कोस्ट गार्ड ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, लेकिन पार्टिसिपेट कहाँ पर किया है? इस्तांबुल तुर्की में। इसका एडिशन कौन सा होगा ये, है ना, Asian coast guard chief meeting का जो एडिशन है, ये एडिशन कौन सा होगा मैम? वन नाइन नाइनटीन्थ वाला इसका एडिशन होगा। ऑप्शन सी बिल्कुल एकदम ठीक आंसर है। जर्मनी ने सर्बिया को हरा करके पहली बार बास्केटबॉल विश्व कप अपने नाम किया। इसका जो आयोजन किया गया है वो कहाँ पर किया गया है बेटा? देखो तीन देशों ने मिल करके इसको होस्ट किया, लेकिन इसका आयोजन कहाँ पर किया गया ये आप मुझे बताओगे कॉमेंट सेशन में, है ना। पर्टिकुलर तीन देशों ने मिल करके इसको किया है, लेकिन लास्ट वाला जो फाइनल है, फाइनल वाला किस देश में खेला गया ये ढूंढ करके बताना, फिर हम तुमको बताएंगे मंडे वाली क्लास में। 2023 दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ अंडर 16 का जो विजेता बना था वो अपना प्यारा भारत जो है वो इसका विजेता बना है सेफ का, ठीक है। यूएस ओपन पुरुष और महिला एकल खिताब किसने अपने नाम किया है? तो बेटा देखो, एक तो नोवाक जोकोविच है और एक कौन हो जाएंगे? कोको गॉफ, ठीक है। नोवाक जोकोविच और कोको गॉफ इसके विजेता बने हैं। अब आप लोगों के लिए एक प्यारा सा क्वेश्चन है मेरी तरफ से, जो कि है होमवर्क का। हालांकि उससे पहले हम देख लेते हैं, बहुत सारे बच्चे हैं जो क्वेश्चन का आंसर बहुत अच्छे से करते हैं और डिटेल में चीज़ों को एक्सप्लेन भी करते हैं, जैसे कि हर्षिता है, दीक्षा है, इसके अलावा लेफ्टिनेंट है, लेफ्टिनेंट के अलावा अंकित है, अंकित रॉय है, है ना, टोटल शॉट्स भी है, निधि भी है, निधि के अलावा डॉली कुमारी भी है, और भी बहुत सारे लोग हैं भाई। पहले ये होमवर्क वाला क्वेश्चन तुम लोग देख लो, मैं बाकियों के नाम बता देती हूँ। जैसे प्रीति है, प्रीति के अलावा एक कौन है, इम्पॉसिबल है एक, तो बेटा नाम अपना ठीक रखा करो, हम पीट देंगे किसी दिन पकड़ करके, है ना। इसके अलावा जैसे कि रुद्र शर्मा भी है, उत्तम भी है, अंकु भी है, गौतम भी है, क्रेजी किलर भी है, इसके अलावा जैसे कि खुशी भी थी, खुशी के अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं, यूज़र हैं, जानवी है, जानवी ने तो बहुत अच्छा ही लिखा है खैर हमेशा, हर्षिता ने भी बहुत अच्छा लिखा है। ये विकास परेशान हो रहा है बेटा, विकास आ, वीडियो मैंने जी ट्वेंटी पर करा हुआ है, है ना, तो एक बार तू वहां से देख लेना। इसके बाद अंकित रॉय भी हैं, अल्ट्रा राजपूत भी हैं, शिवम भी है, विवेक कुमार भी है। ओवरऑल कम से कम सेवेंटी प्लस बच्चे हैं जिन्होंने कमेंट सेक्शन में कमेंट किया। हम हमेशा आपसे कहते हैं कि आप चीज़ों को लिखा करो, जिन चीज़ों को आप लिखते हो उन चीज़ों को आप भूलते नहीं हो। ये बात तुम्हें कब समझ आएगी, है ना। अब इसके बारे में तुम्हें जितना पता हो या इससे रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन तुम्हारे दिमाग में हो, सारी सोच सोच के क्या कर देना, कमेंट सेक्शन में सारी की सारी लिख देना। बाकी आज के सेशन को हम लोग क्या करते हैं, यहीं तक रखते हैं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हंसते रहे, खिलखिलाते रहे और ऐसे ही सीखते रहे मेरे साथ और पूरी टीम के साथ। Thank you so much, bye bye and best of luck.